आज हम बनाएंगे चिकन फ्राय या फिर जिससे आप चिकन रोस्ट भी कह सकती हैं लेकिन थोड़ा सा क्रिस्पी होगा उपर से फ्रस्ट इसके क्रिस्पी होगी तो इसके लिए हम एक किलो चिकन लेंगे इस तरह बड़े-बड़े पीसिस भी ले सकते हैं और छोटे पीसिस लगाएंगे सुफ मिर्चे हैं यह इसी हुई आधा टेबल स्पून यह आधा खाने का चमच एक टीस्पून काली मिर्च कुटी हुई हम इसमें शामिल करेंगे पाउडर नहीं कुटी हुई चाइनिज सौल्ट हम इसमें एड करेंगे अधा टीस्पून यह औप्शनल है अधरक पाउडर हम इसमें शामिल करेंगे वन टीस्पून आप अधरक पेस्ट भी शामिल कर सकती हैं लहसें पाउडर हम इसमे एड करेंगे एक टी स्पून ये भी आप पेस्ट शामिल कर सकती है और आपके पास पेस्ट हो तो आप दोनों पेस्ट यूज़ करेऊ और गणा लीवच यह मैं आपको बॉटल दिखा एक ही टेबल स्पून हम इसमें वेनेगर यानिके सफेज सर का एड़ करेंगे और एक टेबल स्पून हम इसमें चिली सॉस जो थिक वाली चिली गारलिक सॉस होती है तो वो हम इसमें एड़ करेंगे एक टेबल स्पून यह आप देख सकती है यह चिली सॉस है ठिक वाली तो यह हम इसमें एक टेबल स्पून एड़ करेंगे अब हम सारे मसाला को चिकन के उपर अच्छी तरह से लगाएंगे अच्छी से रब करेंगे और इसके बाद हम इसे मिरनेशन के लिए छोड़ देंगे तकरीबन एक घैंटा और अगर मिरनेशन का टाइम नहीं है तो आप इसे डायरेक्ट भी स्टीम कर सकती है अब हम इसे स्टीम करेंगे स्टीम करने के लिए हम एक खुले मुवाला बरतन लेंगे और इसमें सिंपल चिकन को इस तरह रखेंगे जो इसकी मिरनेशन है वो उपर से डालेंगे और आंच लो टू मीडियम रख़र हम इसे स्टीम देंगे तकरीबं दस मिरनट के लिए यह छे मिन्ट हो चुके है मैंने इसके उपर से ढखन हटा दिया है तो आप देख सकती है कि इसमें से पानी काफी ज्यादा निकला हुआ है या आप देख सकती है तो अब हम इसे मजीद कुक करेंगे ताकि इसक नमक आप हजबे जाएका एड़ कर सकती है क्योंकि चिकर में भी नमक था तो इसमें आप थोड़ा सा ही नमक एड़ करें अब हम इसे अच्छी तरह से फैंटिंगे और फैंटने के बाद हम इसमें ठंडा पानी शामिल करेंगे अगर आप चाहें ताप इसमें ठंडा अगर आपको पसंद हुता आप कर सकती है ठंडा पानी डाल कर या ठंडा दूद शामिल करके अच्छी तरह से फैंट कर हम इसे साइड पर रखेंगे एक दूसरे बॉल में हम एक कप और परपस फ्लोर यानि के मैदा लेंगे सिंपल और दूसरे बॉल में हम ब्रेट क्रम्स लेंगे और ब्रेट क्रम्स में थोड़ा सा फूट कलर शामिल करी हूँ इससे बहुत ही अच्छा डार्क कलर आता है उपर से और अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं एड करना चाहती है तो यह ऑप्शनल है आप इसे स्किप कर सकती है अच्छी तरह से हमने से मिक्स कर करेंगे इसे करदां की ओंडियह और अच्छी तरह से ठंड यह तो टर हृट उप है इससे मेथे कोटिंग करेंगे हैं जो में करते के बाद हम इसे डेश्ट आ अच्छी तरह से इसे अंडे मिक्सर है उसुए चिक क्रेंगे अच्छी तरह से उपर अंडे वाला मिक्सर हमने लगा लेना है और इसके बाद हम इसे ब्रेट क्रम्स में कोट करेंगे यह बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जटपड बनने वाली रेसिपी है इसके ओपर हम इसदार करके ब्रेट क्रम्स लगाएंगे और ब्रेट करम्स लगाने ने के बाद हम इसे डीप फ्राइ करेंगे एक बरतन लेंगे या फिर खड़ाई लेंगे और इसमें काफी ज्यादा ओईल हम गरम करेंगे क्योंकि हमने चिकन को डीप फ्राइ करना है मीडियम हीट हमने रखनी है क्योंकि चिकन अंदर से कुखे हमने सरफ बाइसे कृस्पी औल गोल्डन कलर लाने तक फ्राइ करना है तो हीट मीडियम पर होनी चाहिए बहुत अदा हाई यालो पर नहीं होनी चाहिए मीडियम हीट पर हम चिकन को फ्राइ करेंगे ताकि अच्छा से कलर आ जाए इसी तरह हम सारे पीस dip करके bread crumbs में और अंडे में में और मैदे में कोट करके हम सारे पीसे इसी तरह fry करेंगे अगर आप को dark color पसंद नहीं है तो आप इसी तरह light brown करके इससे निकाल सकती है यह अंदर से कुक होता है तो ऊपर से कलर आप अपनी मर्जी का इसका ला सकती है अगर आपको लाइट ब्राउन पसंद हो तो लाइट ब्राउन करके आप इसे निकाल सकती है मैं थोड़ा से इसे ज्यादा फ्राइ करूँगी क्योंकि यहाँ एक बेकरी है हमारे महाँ पाकिस्तान में एक बेकरी होती थी तो वहाँ पर यह चिकन मिलता था बहुत ही जबरदस बहुत ही जबरदस उसका जायका होता था तो मैंने काफी ज़्यादा रेसिपी अपनी तरफ से ट्राइ की मुझे कोई भी इस तरह करके इसका रिजर्ट नहीं आया तो यह फाइनली जो मेरा रिजर्ट आया था बिलकुल टीस्ट वाइस और कलर वाइस बिलकुल वैसा ही था जैसे वहाँ पर पाकिस्तान में बेकरी में मिला करता था तो यह इसका कलर आ चुका है और अब हम इसे डिश ओट करेंगे सारे पीसिस को हम इसी तरह फ्राइ करके निकाल लेंगे निकाल कर आपने किसी चल्नी में रखना है यार रखें कि जब भी आप इस तरह कोई डीप फ्राइ चीज बनाते हैं तो इसे आप निकाल कर किचन पेपर या किचन टावल पर मत रखें किसी भी कागज या अगवार पर मत रखें इसे आप किसी चल्नी में रखें तो यह बह क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही जूसी बहुत ही निर्म हमारा क्रिस्पी फ्रैड लोगे कीजिए केचसप पड़न की सब दूझे बच्चों को धीजिए और मुझे दॉआम मे याद रखिए кос सबस्क्राइब करना मद भूलेगा मेरी करना मन बुलियेगा, थैंक यू फॉर वाचिंग, आलाह हाफिज